हेलो मेरे प्यारे बच्चों, my name is Sunil Shinde, welcome to shindes chemistry techniques. देख लीजिए अभी तो थर्टी फर्स्ट मई के स्ट्रेटेजी देखते हैं। अब इसमें कल हम लोगों ने जो किया था नॉमेनक्लेचर अपना स्टार्ट है IUPAC नेमिंग, तो उसमें हम लोगों ने कौन सा, एक तो हेलो, हेलो अल्केन और हेलो अरीन, मतलब halogen derivatives of alkane and arene कर लिया। उसके बाद फिर हमने किया है अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर, इतने कवर कर लिया। अब दो चैप्टर और रह गए आपका, एक अब हमको देखना है यहाँ पर अभी क्या, aldehyde, ketones and carboxylic acid. काफ़ी बड़े बड़े ये, अब इसको इतना आसान मत समझिए, तो नॉमेनक्लेचर पार्ट खत्म कर देंगे। तो aldehyde, ketones and carboxylic acid, और उसके बाद फिर आपका रह गया अमा-, AMINES का करना है फिर हमको, ठीक है, देखते हैं अभी। तो थर्टी फर्स्ट में की स्टडी स्टार्ट करते हैं अभी। हाँ, पहले का पूरा पढ़ लिया आप लोगों ने, आपको पूरे अल्किल ग्रुप्स परफेक्ट चाहिए, काउंटिंग परफेक्ट चाहिए, टाइप्स ऑफ कार्बन परफेक्ट चाहिए, ठीक है। जितना मैंने पढ़ाया है अभी तो प्रीवियस आपका प्रीफिक्स पूरे क्लियर चाहिए, normal, iso, secondary, tertiary, neo कहाँ यूज़ करते हो बिल्कुल परफेक्ट चाहिए, एकदम प्रैक्टिस करके कर लीजिए उसको यार, ठीक है ना। तो अभी हम आज देखते हैं अभी नेक्स्ट फंक्शन ग्रुप, उसके अंदर हम लोगों ने देखो अल्कोहल्स किया, आ, मतलब कि हेलाइड किया, उसके बाद फिर हमने किया क्या एरोमेटिका हेलो अरीन्स के दो, फिर फिनोलिक अल्कोहल, फिनोलिक OH, और ये ऐसे पाँच या छः हो गए होंगे, अब जो भी होंगे। तो अभी हम नेक्स्ट फंक्शन आज का लिखता हूँ मैं नंबर वन थी, आज का मैं वन डाल देता हूँ उसको। तो इसमें पहले मैं लेता हूँ ALDEHYDES लेता हूँ इसके अंदर। अल्डिहाइड मतलब सी एच ओ ग्रुप, आज का जो फंक्शन ग्रुप पहला है वो सी एच ओ अल्डिहाइडिक, इसको हम बोलते हैं अल्डिहाइडिक, क्या बोलेंगे, अल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं इसको, अल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप। अब देखिए तो इसका जो जनरल रिप्रेजेंटेशन होगा वो ऐसे लिखेंगे हम इसको आर सी एच ओ। इस कंपाउंड को हम बोलते हैं ALDEHYDES, ध्यान देना है, कंपाउंड का नाम क्या हो जाएगा ALDEHYDES, और फंक्शन ग्रुप का नाम क्या हो गया अल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप। अब देखिए इसके कॉमन नेमिंग के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इसका ध्यान देना है अभी आपको, कॉमन नेम, कॉमन नेम के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, कॉमन नेमिंग के लिए अभी आप क्या करेंगे यहाँ पर, तो अल्डिहाइड है तो अभी अल्डिहाइड के लिए सोर्स लगता है, मतलब इसका क्या ये जो रहता है ना CARBOXYLIC ACID का डेरिवेटिव रहता है ये, ऐसे बोल सकते हैं हम लोग, क्योंकि CARBOXYLIC ACID जो रहता है ना उससे आप बना सकते हैं इसको। तो आप देखो इसका क्या करना पड़ेगा, एक एसिड वर्ड, देखो एक एसिड वर्ड रिप्लेस्ड बाय, ये हटा देना एक एसिड वर्ड, और उसको जगह आपको ऐड करना है अल्डिहाइड। बताता आपको कैसे करना है इसको, एक एसिड वर्ड हटा के अल्डिहाइड ग्रुप, मतलब अल्डिहाइड वर्ड ऐड कर देना इसके अंदर, एक एसिड वर्ड। अभी एग्जाम्पल में लेता हूँ, आपको बताता हूँ। और IUPAC नेमिंग के लिए आपको ध्यान देना है, यहाँ पे IUPAC नेम के लिए आपको क्या करना है, IUPAC नेम के लिए ध्यान देंगे जरा, इसलिए हम यूज़ करेंगे अल्केन तो हंड्रेड परसेंट आएगा, अल्केन और सफिक्स अल आएगा, यहाँ सब अल। कल मैंने आपको समझाया था कि ये अल्केन का ई लेटर क्यों ड्रॉप करता है, A E I O U, A E I O U, याद है ना आपको, ये वॉवल्स है, अगर यहाँ से इसका अल देखो ए एल आ रहा है तो ए आ गया, उसलिए ई लेटर ड्रॉप।
ठीक है, ये थोड़े से छोटे रूल से याद रखिए, कुछ ऐसे भूलते नहीं है, सब याद रहता है। अब जरा ध्यान देंगे जरा इधर अभी, तो ये क्लियर हो गया आपका IUPAC नेमिंग के लिए ऐसे करना है। अब देखो मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताता हूँ। पहला एग्जाम्पल ले रहा हूँ यहाँ पे एच सी एच ओ। देखो अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन कर दूँ तो क्या बनता है, CARBOXYLIC ACID। मतलब मैंने क्यों लिखा एक एसिड रिप्लेस बाय अल्डिहाइड, क्योंकि अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन करता हूँ, अगर मैं इसका क्या कर दिया, ऑक्सीडेशन मैंने कर दिया, इसका ऑक्सीडेशन कर दिया तो क्या बनेगा इससे, फॉर्मिक एसिड बनने वाला। आपको तो ये तो याद ही होगा इतना। तो फॉर्मिक एसिड मतलब यहाँ पे फॉर्मिक एसिड का आपको एक एसिड वर्ड निकालना पड़ेगा। फॉर्मिक एसिड का एक है, ये माइनस है और ये प्लस है, एक एसिड निकाल दिया, एक एसिड निकाल के क्या ऐड कर देना है, अल्डिहाइड। तो नाम क्या बन गया, फॉर्मल्डिहाइड। क्लियर है, आ रहा है समझ में? ऐसा आपको कर लेना है। तो इसको हटा देता हूँ अभी, आपको आगे आपके इसमें अभी। और IUPAC में अल्केनल, एक ही कार्बन, अल्केन हो जाएगा मीथेन, फर्स्ट लेटर कैपिटल है मीथेन, ई लेटर ड्रॉप और सफिक्स अल, मीथेनल हो गया। देखो अब देखिए दूसरा C H three C H O, मैं सिर्फ आपको सिखा के छोड़ दे रहा हूँ, बाकी अब आगे आप प्रैक्टिस कीजिए इसकी, ठीक है ना। अब देखो इसमें ये इसका अगर मैं ऑक्सीडेशन करता हूँ, अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन करता हूँ तो क्या बनेगा, एसिटिक एसिड। क्या बनेगा इसका, एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड का मैंने क्या कर दिया, एक acid word replaced by aldehyde, तो बन गया एसिटल्डिहाइड। अब दो कार्बन है तो अल्केन क्या हो जाएगा, ईथेन। अल्केन क्या हो जाएगा, ईथेन, और सफिक्स लगा दो ई लेटर निकाल के अल, इथेनल। क्लियर है बिल्कुल। अब थर्ड एग्जांपल देखिए, आ जाएगा, कुछ इतना डिफिकल्ट नहीं है, मैं पूरा उसके साथ ले रहा हूँ रूल के साथ, आप वीडियो को बार बार देखिए आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट है अभी C H three C H two C H O. अब सोचिए इसका ऑक्सीडेशन करके क्या बनेगा, प्रोपियोनिक एसिड, है ना। अब आ रहा है समझ में ना, तो प्रोपियोनिक एसिड, तो, तो propionic ic acid word replaced by aldehyde, propionic ic हटा दिया, इक एसिड, तो यहाँ पे ऐड कर दिया अल्डिहाइड, तो प्रोपियोनल्डिहाइड। देखो इक हटा के इक एसिड हटा के अल्डिहाइड, वो अंडरलाइन कर देता हूँ, एक एसिड हटा के अल्डिहाइड, एक एसिड हटा के अल्डिहाइड, मैंने अंडरलाइन कर दिया उसके नीचे, तो आपको जल्दी समझ आएगा। कितने कार्बन है, one two three, three carbon है, मतलब क्या हो जाएगा, प्रोपेन और सफिक्स अल, प्रोपेनल, ऐसा कर लेना आ जाएगा। एक फोर्थ एग्जाम्पल लास्ट लेता हूँ एक और, सी एच थ्री, मैं सिखा के छोड़ दे रहा हूँ आपको, बाकी अब आगे आप देख लीजिए इसमें थोड़ा थोड़ा बोलते हैं बहुत हो जाता है, ठीक है। एक बार बेसिक अच्छा हो गया ना तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आता। तो अभी इसका अगर ऑक्सीडेशन करो तो एन ब्यूट्रिक एसिड बनेगा, एन ब्यूट्रिक, एन ब्यूट्रिक एसिड। तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक एसिड आई सी निकाल दिया, एक एसिड निकाल के मैंने अल्डिहाइड डाल दिया, नॉर्मल ब्यूट्रल्डिहाइड आ गया, एक acid word replace by aldehyde, तो नॉर्मल ब्यूट्रल्डिहाइड, ठीक है। कितने का अब इसमें नंबरिंग करना पड़ेगा क्योंकि फंक्शन ग्रुप में क्या आता है नंबरिंग के लिए, फंक्शन ग्रुप तीन कार्बन, तब नंबरिंग करना, तो वन टू थ्री फोर। अब इसका हम क्या कर रहे हैं, नंबरिंग कर दे रहे हैं, देख लीजिए। तो अब इसका नाम क्या आ जाएगा, अभी आप सोचिए क्या नाम आता है, तो ब्यूटेन वन अल, ये एग्जैक्ट नाम है इसका, ब्यूटेन वन, वन पोजिशन में फंक्शन ग्रुप। देख लीजिए। अब आगे के एग्जाम्पल आप तैयार कर लीजिए। तो कॉमन नेमिंग के लिए याद रखना है क्योंकि अल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करेंगे तो बनता है CARBOXYLIC ACID, तो ic acid word replace by aldehyde, ऐसा है, ठीक है ना। मतलब इसका जो कॉमन नेम है based on common name of CARBOXYLIC ACID, तो इसलिए आपको इक एसिड निकाल के अल्डिहाइड करना, लेकिन उसको ऑक्सीडाइज करना पड़ेगा आपको ना, ठीक है। फिर IUPAC नेमिंग के लिए अल्केनल, अल्केनल में ई लेटर ड्रॉप करना पड़ेगा, अल्केन का ई लेटर ड्रॉप बाय अल, क्योंकि वॉवल से स्टार्ट हो रहा है। सफिक्स क्या ऐड हो रहा है, जो ऐड वो वॉवल से हो रहा है, ए ई आई ओ यू, ठीक है। अब ये चार एग्जाम्पल सामने सफिशिएंट है, इतना आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं फंक्शन ग्रुप। अभी अब मैं लेता हूँ यहाँ पे कीटोन सब, ध्यान देना कीटोन सब। अब डालते हैं हम यहाँ पे कीटोन्स। अब आज का सेकंड, तो कीटोनिक ग्रुप, सी ओ पता होता है कीटोनिक ग्रुप, तो इसको हम बोलते हैं ketonic group, ketonic group, keto group, oxo group, तीन नाम है, मैं एक ही नाम लिख रहा हूं, ओरली बोल रहा हूं, आप ध्यान दीजिए। कीटोनिक फंक्शन ग्रुप, या फिर हम इसको क्या बोलेंगे, कीटो ग्रुप बोलेंगे, या फिर इसको बोलेंगे क्या, कार्बोनिल ग्रुप। क्लियर है बिल्कुल। तो अब देख लीजिए जरा, <clears throat> तो अब इसमें दो वैलेंसी है तो दो आर लगेंगे, तो इसका जनरल फॉर्मूला हो, general representation, sorry general representation हो जाएगा इसका आर सी ओ आर। अब इस कंपाउंड को हम बोलने वाले हैं कीटोन्स, क्या बोलेंगे इसको, कीटोन्स बोलेंगे, ठीक है। दो, अभी दो आर सेम होगा तो सिंपल कीटोन, डिफरेंट हो गए तो मिक्स कीटोन, मतलब कीटोन भी दो टाइप के, जैसे हमने कल ईथर देखा तो दो टाइप का, ठीक है। अब देखते हैं इसका, पहले हम कॉमन नेम देखते हैं इसका, कॉमन नेम ध्यान दीजिए अभी, कॉमन नेम, तो कॉमन नेम में जरा ध्यान दीजिए। पहले मैं लेता हूँ यहाँ पर सिंपल, क्या लेता हूँ मैं, simple ketone, simple ketone, simple ketone में हम लेते हैं di alkyl ketone, di alkyl ketone, जैसे हमने ईथर में लिया था डाई अल्किल ईथर। फिर मिक्स्ड, ध्यान देना मिक्स्ड कीटोन, मतलब दो डिफरेंट अल्किल ग्रुप होंगे तो समझ आता है, तो उसको हम करेंगे alkyl alkyl ketone, alkyl alkyl ketone. और अल्किल ग्रुप को आपको अरेंज करना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, एबीसीडी ऑर्डर में, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में करना पड़ेगा, ठीक है ना, जैसे हमने ईथर में किया था। फिर अब देखते हैं IUPAC name, IUPAC name. तो IUPAC नेम के लिए आपको यहाँ पर याद रखना पड़ेगा अल्केन तो आएगा, ठीक है ना, अल्केन। क्या बता सकते हैं अभी सोच के ई लेटर ड्रॉप करें, सफिक्स इसका ओन लगाना है, करेंगे? यस करेंगे। ओ से स्टार्ट हो रहा है, ए ई आई ओ यू, है ना, ए ई आई ओ यू। अगर इनमें से किसी भी लेटर से अगर आपका स्टार्ट ओ से स्टार्ट हो रहा है, ए से स्टार्ट हो रहा है, ई से हो रहा है, आई से हो रहा है, ओ से या यू से, किससे हो रहा है, तो वो आपको ई लेटर ड्रॉप करना है, तो अल्केनोन वर्ड यूज करेंगे। क्लियर है? अब देखते हैं इसका। तो पहले मैं लेता हूँ सिंपल कीटोन के एग्जाम्पल लेता हूँ। तो पहले मैं ले रहा हूँ देखो C H three C O C H three, simple ketone. तो क्या वर्ड है? डाई अल्किल कीटोन। तो लिखेंगे हम लोग क्या, डाई मिथिल कीटोन, ये कॉमन नेम हो गया। अब इसका एक कमर्शियल नेम भी होता है, कमर्शियल नेम है इसका एसीटोन, ये याद रखना है। Commercial name, popular name, historical name, क्योंकि कमर्शियल मतलब मार्केट जाएंगे तो एसीटोन नाम से मिलता है, इसलिए इसको commercial name, trade name. Popular इसको बोलते हैं क्योंकि ये बहुत मतलब बहुत फेमस हो गया ये नाम, और इसका, अ, हिस्टोरिकल क्यों बोलते हैं क्योंकि ये ओल्ड नेम है, उसके लिए इसको हिस्टोरिकल नेम भी बोलते हैं। तो कुछ भी आ सकता है एमसीक्यू से। अब IUPAC नेम के लिए क्या होगा, अल्केनोन। तो कितने कार्बन, वन टू थ्री, अल्केन हो गया है प्रोपेन, ठीक है, अल्केन तीन है तो प्रोपेन, ई लेटर ड्रॉप और सफिक्स ओन, प्रोपेनोन, आसान है। अब दूसरा एग्जांपल देखते हैं, C H three C O, एक और सिंपल ही लेता हूँ, C H three C H two C O C H two C H three, simple ketone है तो diethyl ketone, di alkyl ketone, alkyl क्या है, इथिल है, तो इसलिए इसका नाम हो जाएगा कॉमन डाई इथिल कीटोन आ जाएगा, डाई इथिल कीटोन। अब IUPAC name one two three four five, यहाँ पे क्यों नहीं नंबरिंग, हमने नंबरिंग किया है क्योंकि तीन फंक्शन के तीन कार्बन देखो ये फंक्शन ग्रुप इसके दो ही कार्बन है, यहाँ पे देखो फंक्शन ग्रुप चार कार्बन, मतलब नंबरिंग करना पड़ेगा, तो वन टू थ्री वन टू थ्री, आप किसी भी एंड से स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि पोजीशन सेम है दोनों साइड से, ठीक है ना, ये मैंने नंबरिंग कर दी। तो अब टोटल कार्बन कितने, फाइव, तो लिख दिया मैंने पेंटेन और सफिक्स थ्री ओन, थ्री पे ऑन है तो थ्री ओन, ये हो गया पेंटेन थ्री ओन। IUPAC नेम लिखते हैं, याद रखना नंबर और वर्ड के बीच में हाइफन, नंबर और वर्ड के बीच में हाइफन, और नंबर्स को सेपरेट करते हैं कॉमा से, और फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है और बाकी कहीं कैपिटल नहीं होगा बीच में, एक फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। क्लियर है इतना? ये सिंपल के एग्जांपल हो गए। अब मैं मिक्स्ड के बताता हूँ आपको एग्जांपल, यही ले लेता हूँ नीचे। अब देखिए थर्ड एग्जांपल देखते हैं मिक्स्ड में, C H three C O C H two C H three. देखो अब फंक्शन को इस एक साइड मिथिल है, एक साइड इथिल है, तो क्या वर्ड है मिक्स कीटोन के लिए? अल्किल अल्किल कीटोन, और अल्किल अल्किल ग्रुप को अरेंज करना है अल्फाबेटिक ऑर्डर, तो मतलब एबीसी में पहले आएगा, तो इथिल का ई पहले आएगा, मिथिल का एम बाद में आएगा, इसलिए इथिल, इथिल ई लेटर पहले आ रहा है, ध्यान दो जरा, इथिल का ई लेटर पहले आ रहा है, इथिल, फिर मिथिल का एम लेटर, मिथिल देख लीजिए, और कीटोन हो गया नाम इसका common, ethyl methyl ketone. IUPAC name, function का तीन कार्बन, नंबरिंग करनी पड़ेगी। अब ये फंक्शन कहाँ से नज़दीक है? लेफ्ट हैंड साइड से नज़दीक है, तो वन टू थ्री फोर, उधर से होता तो उधर से करता हूँ, ठीक है। तो इसका नाम आएगा आपका ब्यूटेन टू ओ, नाम आ गया इसका ब्यूटेन टू ओन। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, देख लीजिए अब C H three C O C H two C H two C H three. अब देखिए एक साइड मिथिल है, एक साइड एन प्रोपिल, तो एन को मैंने कल ही बताया था कि normal iso secondary tertiary neo इनको कंसिडर नहीं करते हम लोग, ठीक है ना। अब देखिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे एम पहले आएगा तो मिथिल, फिर लिखेंगे एन प्रोपिल, देखो एन प्रोपिल कीटोन। अब जरा ध्यान से सुनना जरा, मिथिल का एम और प्रोपिल का P, normal iso secondary tertiary neo इसको लेटर कंसिडर नहीं करते, सिर्फ अल्किल ग्रुप का फर्स्ट लेटर। अब फंक्शन के साथ कितने चार कार्बन, तो नंबरिंग करेंगे यहाँ से, क्यों यहाँ से क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ से नियरेस्ट है, तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो क्या लिखेंगे इसको आप, पेंटेन टू ओन। अब सारे बेसिक स्ट्रक्चर मैंने कर दिए, पूरा क्लियर हो गया। अब आगे आप आगे आप मूव कर सकते हैं, अब आगे, ठीक है ना, गाड़ी एक बार शुरू हो गई, अब भगाओ, सारे गियर में डालना लगे। क्लियर है ना, देख लीजिए बिल्कुल क्लियर है। कॉमन नेम के लिए यहाँ ये सब है ना, ये जो वर्ड्स लिखे ना, सारा खेल इस पर है। ये जिसको आ गया समझ में, एक दो तीन एग्जाम कर लिए, उसका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर। जो पहली बार से पढ़ रहा है उसकी बात कर रहा हूँ, जो पहले से पढ़ रहा है उनके तो उनको तो रिविजन हो गया उनका अच्छे से, ठीक है ना। चलिए फिर अब इतना नोट डाउन कर लीजिए। तो ये हो गया आपका ALDEHYDES, कीटोन। अब लेते हैं CARBOXYLIC ACID का भी, ठीक है ना, CARBOXYLIC ACID, ठीक है। देखते हैं अभी नेक्स्ट, अब आज का ये थर्ड। तो अभी यहाँ पे ले रहा हूं मैं सी ओ ओ एच, इसका नाम है कार्बोक्सिल। ध्यान देना, सब लोग CARBOXYLIC ACID ग्रुप बोलते हैं, गलत है, कार्बोक्सिल ग्रुप नाम है इसका, carboxyl group, not carboxylic acid. Carboxylic acid is a name of the compound. अब इसका जनरल रिप्रेजेंटेशन कैसे लिखेंगे, आर लगा तो एक ही मोनोवैलेंट है ना, एक ही आर आएगा, तो आर सी ओ ओ एच, और इसका नाम हो जाएगा CARBOXYLIC ACID. देखो कंपाउंड का नाम में आता है CARBOXYLIC ACID, एक एसिड लगाना पड़ता है। क्लियर है। अब देखिए इसके कॉमन नेमिंग के लिए हम क्या करेंगे, कॉमन नेम, कॉमन नेमिंग के लिए हम क्या करते हैं, कॉमन नेमिंग के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सोर्स के बेसिस पे करेंगे। सोर्स, सोर्स आएगा आपका लैटिन लैंग्वेज से आएगा, लैटिन लैंग्वेज आनी चाहिए उसके लिए, मतलब याद करना पड़ेगा हमको। और IUPAC नेम, अब देखा IUPAC नेम, ध्यान देंगे IUPAC name, IUPAC name के लिए आपको यहाँ लिखा अल्केन तो आएगा, अल्केन क्या ई लेटर ड्रॉप करेंगे हम, आप सोचेंगे सफिक्स क्या लगाते हैं, ओइक एसिड लगाते हैं ना एसिड में, ओइक एसिड, तो ओ से स्टार्ट हो रहा है, मतलब obviously E letter drop, oic acid. Clear है, सब कुछ इसी में ही है। अब देखते हैं इसके एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल लेता हूं मैं H C O O H. अब सभी को मालूम है इसका नाम फॉर्मिक एसिड है, सबने रट्टा मार के बैठे होंगे। तो फॉर्मिक एसिड कैसे आया, लैटिन लैंग्वेज से। देखिए अब यहाँ पे लैटिन लैंग्वेज से फॉर्मिका, फॉर्मिका इसका मतलब होता है रेड एंट, फॉर्मिका का मीनिंग होता है रेड एंट। तो वहां से हमने लिया फॉर्म वर्ड, देखो फॉर्म वर्ड और सफिक्स लगाना इक एसिड, कॉमन में इक एसिड लगाना है और आईपीसी में ओइक एसिड लगाना है, ठीक है ना, हो गया। अब इसका आईपीसी नेम एक ही कार्बन है और है नहीं, तो अल्केन क्या हो जाएगा एक कार्बन के लिए मीथेन, लिखा मैंने मीथेन और suffix oic acid, E letter drop करके ओइक एसिड, देख लीजिए फर्स्ट लेटर कैपिटल आईपीसी में, क्लियर है। अब दूसरा एग्जांपल देखते हैं, C H three C O O H, इसका कॉमन नेम है एसिटिक एसिड। अब देखिए कैसा आया यहाँ पे लैटिन लैंग्वेज से, अब देख ध्यान देंगे जरा, लैटिन लैंग्वेज से एसिटम, एसिटम इसका मीनिंग होता है विनेगर, क्या होता है विनेगर। तो एसिटम से A C E T, A C E T और सफिक्स इक एसिड, हो गया एसिटिक एसिड। अब इसमें दो कार्बन है तो अल्केन क्या हो जाएगा दो कार्बन के लिए ईथेन, दो कार्बन के लिए ईथेन और सफिक्स ओइक एसिड, एक ई लेटर ड्रॉप करके तो हो जाएगा इथेनोइक एसिड। देख लीजिए कोई कंफ्यूजन, बिल्कुल क्लियर है सब कुछ, कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं रखा मैंने इसमें। चलिए और एक दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं, चार एग्जाम्पल काम के रहते हैं इसके तो बस। अब देखो थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, देखिए C H three C H two C O O H. अब इसका आपको कॉमन नेम सभी को याद है, प्रोपियोनिक एसिड। प्रोपियोनिक एसिड कैसे बना है, लैटिन लैंग्वेज से देखते हैं क्या बोलता है लैटिन लैंग्वेज से। लैटिन लैंग्वेज क्या होता है, अब यहाँ पर जो प्रोपियोन वर्ड है ये दो वर्ड से बना हुआ है, प्रोटोजोन से आया है प्रो, प्रोटोजोन आपको जिसका बायो उनको मालूम है, प्रो मतलब, अ, प्रो, प्रोटोजोन मतलब फर्स्ट है तो प्रो वर्ड आया जिसका फर्स्ट हो गया, और पियोन का मतलब होता है फैट, प्रो, फिर दोनों वर्ड कंप्लीट कर हमने क्या कर दिया, फ्यूज कर दिया अभी। प्रोपियन मतलब फर्स्ट फैट, ऐसा वर्ड बन गया इसका, फर्स्ट फैट। प्रो, प्रोटोजोन से प्रो आया मतलब फर्स्ट हो गया, अब पियोन मतलब फैट, फर्स्ट फैट। तो ऑलरेडी दो वर्ड फ्यूज है तो हमने ले लिया प्रोपियन और सफिक्स एक एसिड, प्रोपियोनिक एसिड। कोई कंफ्यूजन अब इसमें नहीं है। आईपीसी नेम कितने कार्बन, वन टू थ्री, फंक्शन के दो कार्बन, तीन नहीं है, तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड नाम आएगा इसका, प्रोपेनोइक एसिड। चलिए एक और लास्ट एग्जांपल देखते हैं इसका, C H three C H two C H two C O O H. अब इसका नाम है नॉर्मल ब्यूट्रिक एसिड नाम है इसका, नॉर्मल ब्यूट्रिक एसिड। देखो अभी तो लैटिन लैंग्वेज कैसा है, देखिए यहाँ पे बताता आपको इन लैटिन लैंग्वेज। तो ब्यूटीरम, ब्यूटीरम का मतलब होता है बटर। क्या होता है इसका मतलब होता है बटर, जानते हैं बटर। तो लैटिन लैंग्वेज ब्यूटीरम मतलब बटर, तो इसलिए B U T Y R, B U T Y R और सफिक्स एक एसिड। नॉर्मल क्यों है? क्योंकि तीन कार्बन स्ट्रेट चेन, इसलिए नॉर्मल, तीन कार्बन स्ट्रेट चेन में नॉर्मल, इसलिए नॉर्मल ब्यूट्रिक एसिड। अब आईपीसी नेमिंग नंबरिंग करना पड़ेगा यहाँ से वन टू थ्री। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि फंक्शनल ग्रुप के बाद तीन कार्बन, चाहे वो उसमें इस, इसको सबसे इजी रूल वही है, फंक्शनल ग्रुप बस, उसमें कार्बन हो या ना उससे कोई लेना नहीं। हाँ, जिसमें कार्बन वहीं से नंबरिंग स्टार्ट करना, नंबरिंग कहाँ से करना, जिसमें कार्बन होता है, ठीक है ना, वो भी एंड में आना चाहिए, बीच वाले कार्बन से नहीं होता, जैसे कि कीटोन बोलेंगे नहीं करेंगे आप। तो अब इसका आईपीसी नेम क्या होगा, ब्यूटेन, क्या हो जाएगा, butane one oic acid. Position बतानी पड़ती है इसमें जब नंबरिंग कर रहे हैं तो, ब्यूटेन वन ओइक एसिड। देख लीजिए बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर है। अब हमको क्या करना है, AMINES का देखना है, उसके बाद अपने पूरे नॉमेनक्लेचर खत्म जो हो जाएंगे, ठीक है। फिर जो बड़े बड़े स्ट्रक्चर है वो कल देखेंगे अपन, पहले मैं इसका जरा क्लियर कर देता हूँ AMINES का आपको जरा। हाँ भाई देखिए अभी AMINES का मैं क्लियर करने जा रहा हूँ अभी आज का ये फोर्थ AMINES। अब आपको मालूम है AMINES भी तीन टाइप के होते हैं, primary amines, secondary amines, tertiary amines. तो ठीक है ना, तो उसमें मैं फोर्थ ले, पहले तो मैं क्या एन एच टू ग्रुप लेता हूँ, उसके एन एच लिख देता हूँ, एन एच टू ग्रुप मतलब प्राइमरी अमाइन, तो इसको एमिनो ग्रुप बोलते हैं, सॉरी अब नाम लिखते हैं हम लोग ग्रुप का, तो एमिनो, एमिनो फंक्शनल ग्रुप, ऐसा बोलेंगे इसको, एमिनो फंक्शन, ठीक है। अभी इसमें एक ही वैलेंसी तो मतलब इसका जो जनरल रिप्रेजेंटेशन है वो कैसा होगा इसका, आर एन एच टू, मतलब इसको हम बोलेंगे प्राइमरी अमाइन बोलते हैं इसको, प्राइमरी अमाइंस। तो प्राइमरी अमाइंस कर देता हूँ, ओके। अब इसके कॉमन नेमिंग के लिए क्या करेंगे, अब इसके हम कॉमन नेमिंग के लिए, कॉमन नेम, तो कॉमन नेम के लिए अब हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लेते हैं हम लोग क्या, अल्किल अमाइन। अल्किल अमाइन वो भी सिंगल वर्ड, कॉमन में ही सिंगल वर्ड होता है, ध्यान रखना। ये बहुत कम लोगों को मालूम है कि अल्किल अमाइन, अल्किल अमाइंस का चाहे वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, टर्शरी हो, कॉमन नेम सिंगल वर्ड में रखना है आपको, ठीक है ना। तो ये हो गया अल्किल अमाइन। अब इसका IUPAC नेम के लिए क्या करना पड़ेगा, अभी देख लीजिए, IUPAC नेम के लिए, IUPAC नेम के लिए कौन सा वर्ड यूज करेंगे देख लीजिए। अल्केन तो आने वाला है, अल्केन। अब सबसे ज़्यादा अमाइन, क्या ई लेटर ड्रॉप होगा? यस, ए से स्टार्ट हो रहा है, अल्केनामाइन, देख लीजिए अल्केनामाइन वर्ड आ रहा है यहाँ पे। अब थोड़े कुछ एग्जाम्पल की प्रैक्टिस कर लेते हैं। पहला एग्जाम्पल लिया मैंने यहाँ पे C H three N H two, alkyl amine, alkyl है मिथिल, मिथिल अमाइन हो गया इसका नाम, सिंगल वर्ड है, कॉमन नेम है ही सिंगल वर्ड है, मिथिल अमाइन। ये कई लोग अमीन बोलते हैं इसको, मिथिल अमीन, तो मिथिल अमाइन हो गया। अब अल्केन अमाइन एक ही कार्बन, तो मीथेन क्या जाएगा यहाँ पे, मीथेन और सफिक्स अमाइन, मीथेनामाइन हो जाएगा ये, ठीक है। अब सेकंड एग्जांपल देखते हैं इसका, C H three C H two N H two, alkyl amine, तो इथिल अमाइन है ना, इथिल अमाइन सिंगल वर्ड, इसका ध्यान रखना है, सिंगल वर्ड, दो कार्बन। अल्केन अमाइन में क्या हो जाएगा, इथेन और सफिक्स अमाइन, इथेनामाइन, आ रहा है समझ में। अब third example C H three C H two C H two N H two, ठीक है। मैं सीक्वेंस तीन चार एग्जाम्पल है तो आगे क्या आप करके देखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है ना। आप देखिए अब फंक्शन ग्रुप, अब यहाँ पे क्या नाम है इसका, पहले एन प्रोपिल, एन प्रोपिल है ये आपका, N propyl, N propyl amine, single word रखा देखो मैंने। आईपीसी में देखो फंक्शन का तीन कार्बन से नंबरिंग वन टू थ्री, यहाँ कार्बन नहीं है, कार्बन होता तो करता मैं वहां से। अब इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपेन, प्रोपेन वन अमाइन, वन पे अमाइन है इसलिए प्रोपेन वन अमाइन, ध्यान दीजिए जरा, ऐसा करना पड़ेगा, आसान है। नेक्स्ट देख लीजिए अभी C H three C H, इसको मैं ऐसे ब्रांच में कर देता हूँ, C H three N H two, अब इसके आगे आप कर पाएंगे आराम से। अभी कौन सा आइसोप्रोपिल है ना, तो यहाँ लगाते हैं हम क्या, आइसोप्रोपिल, आइसोप्रोपिल अमाइन। अब IUPAC नेम क्या करेंगे, देखो ये टू पर है, वन टू वन टू, कहीं से भी नंबरिंग कर सकते हैं आप। इसका हो जाएगा propane two amine, propane two amine. देख लीजिए इसके आगे आप कंटिन्यू कर पाएंगे आराम से। कॉमन नेम के लिए अल्किल अमाइन, वो भी सिंगल वर्ड। IUPAC में अल्केन अमाइन सिंगल वर्ड ये भी रहता है, लेकिन फर्स्ट लेटर्स का कैपिटल हो गया। ठीक है, अब देखते हैं सेकेंडरी अमाइन सब। हाँ, तो अभी दो और लेने हैं, सेकेंडरी और फिर टर्शरी, खत्म। फिर आपका मैं एक बार इसके बेसिक बेसिक के सारे एग्जाम्पल ले लेता हूँ, फिर आपका काम खत्म। फिर बड़े स्ट्रक्चर का बाद देखेंगे फिर हम लोग। तो सिक्स था वह, तो अब सेकेंडरी अमाइंस एन एच, तो इसको हम बोलते हैं इमिनो। क्या बोलेंगे इसको, इमिनो, इमिनो फंक्शन ग्रुप नाम है इसका, इमिनो फंक्शन ग्रुप। अब इसकी दो वैलेंसी है, कितनी दो वैलेंसी होते हैं, दो आर आएगा इसका। तो जनरल रिप्रेजेंटेशन इसका क्या हो जाएगा, आर एन एच और आर। इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी अमाइंस बोलते हैं, सेकेंडरी अमाइंस। देख लीजिए है क्या किसी बुक में आप लोगों ने पढ़ा है ऐसे, बुक्स मिलेंगे नहीं आपको ऐसा, उसको सोचना पड़ता है थोड़ा। अब देखिए ज़रा, अब इसके कॉमन नेमिंग के लिए देख लीजिए क्या करना है अभी आपको, कॉमन नेम के लिए, कॉमन नेम के लिए और डिटेल जा सकते हैं, लेकिन अभी इतना सफिशिएंट है मतलब एमसीक्यूज के लिए। तो कॉमन नेमिंग के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखते हैं हम लोग क्या, अगर देखो अभी ये दोनों अल्किल ग्रुप सेम हो सकता है या फिर डिफरेंट हो सकता है। सेम होगा तो सिंपल अमाइन बोलेंगे इसको हम, क्या लेंगे सिंपल अमाइन बोलते हैं। अगर दोनों अल्किल ग्रुप सेम है तो सिंपल सिंपल अमाइन, इसलिए वर्ड यूज करेंगे हम लोग क्या, di alkyl amine, di alkyl amine, दोनों सेम है। अब मान लो वो डिफरेंट होते तो यहाँ पर उसको बोलते हैं मिक्स्ड अमाइन। अगर दोनों आर डिफरेंट होंगे तो क्या हो जाएंगे, मिक्स्ड अमाइन बोलेंगे इसको हम लोग, मिक्स्ड अमाइन। और इसके लिए आपको लिखना पड़ेगा अल्किल, अल्किल अमाइन। और अल्किल ग्रुप को देखो यहाँ मैंने सिंगल वर्ड लिखा है, दिख रहा है आपको, सिंगल वर्ड, सिंगल वर्ड। और अल्किल अल्किल ग्रुप को आपको अरेंज करना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, देख लीजिए ऐसा, क्लियर है। अब हम बात करते हैं IUPAC नेमिंग की। IUPAC name, IUPAC name, इसमें भी देखिए अगर पहला इसमें लेता हूँ मैं सिंपल अमाइन है तो, सिंपल अमाइन है तो क्या करेंगे, इसलिए वर्ड यूज करेंगे हम लोग क्या, N alkyl, N alkyl alkanamine, N alkyl alkanamine.
अल्केनामाइन ऐसा वर्ड आएगा, एन अल्काइल अल्केनामाइन। अब मिक्स्ड होगा तो फिर क्या करेंगे, अभी यहाँ पे लिखता हूँ मिक्स्ड रूल्स, ये जो है ना मैं लिख रहा हूँ इसी में दम रहता है सारा मेरा। मिक्स्ड अमाइन, अब मिक्स्ड अमाइन में हम क्या कर सकते हैं, अब एन अल्काइल किसको लेना है, यहाँ दो पार्ट है, एन अल्काइल और अल्केनामाइन। तो एन अल्काइल जो रहेगा, यहाँ भी लिख देता हूँ मैं एन अल्काइल, रूल, रूल तो वही रहेगा लेकिन क्या करना बताता हूँ। एन अल्काइल अल्केनामाइन, ठीक है ना। तो अभी एन अल्काइल जो रहेगा वो क्या लेना है आपको, लेना है smaller, smaller, smaller alkyl group लेना है यहाँ पर, स्मॉलर अल्किल ग्रुप। और अल्केनामाइन जो रहेगा इसको आपको लेना है क्या, अल्केनामाइन ये लेना आपको लार्जर, लार्जर अल्किल ग्रुप, तो वो अल्केनामाइन में जाए, लार्जर अल्किल ग्रुप। ये रूल्स हो गए, देख लीजिए फिर से समझ लीजिए। कॉमन में सिंपल अमाइन के लिए डायल्किल अमाइन, मिक्स्ड अमाइन के लिए अल्किल अल्किल अमाइन और अल्किल अल्किल ग्रुप को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज का मतलब एबीसीडी के अरेंज में ऑर्डर में। आईपीसी में सिंपल अमाइन के लिए एन अल्किल अल्केनामाइन, सिंपल में कुछ भी लें तो एन अल्किल अल्केन वही नाम आने वाला है, ठीक है ना। और आई, अ, फिर अगर मिक्स में क्या करना है, एन अल्किल लेना है आपको स्मॉलर, एन मतलब नाइट्रोजन बता रहा है, ये अल्किल ग्रुप नाइट्रोजन से अटैच है, ठीक है ना। ये बताता है कि स्मॉल एन नहीं लिखना, कैपिटल एन चाहिए। तो ये स्मॉलर अल्किल ग्रुप और अल्केनामाइन लार्ज लेना, खत्म। अभी कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके हम लोग, ठीक है ना। चलिए अब कुछ थोड़ा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके। चलिए अब हम ज़रा एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। इसका पहला एग्जाम्पल मैं लेता हूँ C H three N H C H three. Okay, तो ये सिंपल अमाइन है। सिंपल अमाइन में क्या लेंगे, डायल्किल अमाइन, मतलब यहाँ लिखेंगे हम लोग क्या, dimethyl amine, dimethyl amine, single word. IUPAC naming ले एन मिथिल मिथेनामाइन, कैसे ले लो, अगर आपने इसको ऐसा लिया, देख लीजिए ना ऐसा, तो एन मिथिल मिथेनामाइन, इसको ऐसे लिया तो एन मिथिल मिथेन, तो सिंपल में इतना प्रॉब्लम नहीं था कभी भी। तो यहाँ इसका जो नाम आएगा N methyl, first letter capital है, ये देखो ये अल्किल ग्रुप का first letter capital, N methyl methanamine, बराबर है कि नहीं, देख लीजिए आ रहा है समझ में, मिथेनामाइन। ओके, अब दूसरा एग्जांपल देखते हैं, C two H five N H C two H five, diethyl amine, इसका नाम हो जाएगा डाई इथिल अमाइन। अब इसका IUPAC नेम समझ में आ गया, बोल सकते हैं अभी आप लोग, सेम है ना। तो एन इथिल इथेनामाइन या, या फिर एन इथिल इथेनामाइन वही नाम आएगा, तो इसका नाम आएगा एन इथिल ethanamine, N ethyl ethanamine. समझ में आया? अब देखते हैं थर्ड एग्जाम, मिक्स कर लेता हूँ मैं, C H three N H C H two C H three mixed. Mixed में क्या करना है आपको, अल्किल अल्किल अमाइन, तो और अल्किल अल्किल ग्रुप को अरेंज करना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो यहाँ पे एक साइड मिथिल है, दूसरा साइड इथिल, ई से करना पड़ेगा, ई पहले आएगा ना, M A B C D E, ठीक है। तो इथिल, फिर आएगा मिथिल अमाइन, सिंगल वर्ड हाँ, देख लीजिए, तो बोलेंगे सर भूल गए, मैं नहीं भूलता, आप लोग देख लीजिए, इथिल मिथिल अमाइन। अब देखो उसके रूल क्या होता है आईपीसी में, स्मॉल ग्रुप एन अल्काइल और लार्जर। देखो यहाँ पे मिथिल स्मॉलर है, इथिल लार्जर है, तो लार्जर को अल्केन अमाइन, स्मॉलर को एन अल्किल, तो यहाँ पे आएगा N methyl smaller N alkyl लेना है और लार्जर आपका अल्केन अमाइन, तो अल्किल दो कार्बन है तो मतलब इथेनामाइन हो जाएगा, इथेनामाइन। समझ में आया कि नहीं, देख लीजिए। ओके, अब देखते हैं एग्जाम्पल नंबर फोर्थ। अब C H three N H C H two C H two C H three, देख लीजिए मिक्स्ड है, एक साइड मिथिल एक साइड एन प्रोपिल, तो पहले एम आएगा ना, एम एन ओ पी, बराबर है कि नहीं, तो methyl N propyl, methyl N propyl amine, methyl N propyl amine, बराबर है। अब लार्जर ग्रुप आपको लेना है अल्केन अमाइन में, करेक्ट। तो अब इसमें तीन कार्बन तो नंबरिंग करना पड़ेगा, वन टू थ्री, ये एन अल्किल और ये alkane amine, N alkyl alkane amine, देखो रूल वही है। तो एन मिथिल, एन मिथिल मी, एक मिनट नंबरिंग है ना उसकी, तो प्रोपेन, प्रोपेन वन अमाइन ऐसा होगा, हाँ? गड़बड़ मत कीजिए, प्रोपेन वन अमाइन ये हो गया। इसका एक और बताया, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, एक और एग्जाम्पल ऐड करता हूँ, C H three N H C H C H three C H three, mixed है, एक साइड मिथिल एक साइड आइसोप्रोपिल है, तो वही एम पहले आएगा, मिथिल आइसोप्रोपिल, बराबर है कि नहीं, आइसोप्रोपिल। अल्किल ग्रुप इसलिए बोलता हूँ बहुत अच्छी तरह से कीजिए, देखो बहुत ऐसे बीच में आ रहे हो, आइसो पहचान में आना चाहिए, देखो दोनों साइड मिथिल है तो आइसोप्रोपिल, ठीक है ना, वो आप ब्रांच करके देख लीजिए, दोनों साइड मिथिल है तो आइसो, मिथिल है तो सेकेंडरी। अब आईपीसी नेम लार्जर ग्रुप ले लिया हमने, अल्केन अमाइन, नंबरिंग करा वन टू वन टू, कहीं से कर सकते हैं वन टू थ्री, तो इसका हो जाएगा N methyl, N methyl propane, propane two amine, two पर अमाइन ध्यान रखना, यहाँ पर आपका वन पे अमाइन था, यहाँ पे टू पे अमाइन है, देख लीजिए इतने एग्जाम्पल सफिशिएंट है, कर लीजिए इसको। अब हम देखते हैं लास्ट, अब टर्शरी अमाइंस देखने वाले हैं।
मतलब प्राइमरी अमाइन हो गया, फिर सेकेंड अमाइन हो गया, अब टर्शरी अमाइंस देख लेते हैं, खत्म। फिर आपका ये पूरे चैप्टर के नॉमेनक्लेचर खत्म। फिर थोड़े से बड़े बड़े स्ट्रक्चर कल देखते हैं और कुछ बेसिक्स पॉइंट्स और देखेंगे अपन, ठीक है ना। तो चलिए अब अब ये सेवेंथ है अभी, अब देखते हैं यहाँ पे एन ऐसा आएगा, तो ये आपका टर्शरी नाइट्रोजन आइटम बोलते हैं इस फंक्शन ग्रुप को, टर्शरी नाइट्रोजन। तो इसकी तीन वैलेंसी है ना, मतलब तीन आर लगेंगे, तो मतलब इसका मैं अगर <coughs> लिखता हूँ जनरल रिप्रेजेंटेशन लिखता हूँ तो आर एन, ये लिखा मैंने आर, यहाँ पे आर, तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या, टर्शरी अमाइंस बोलते हैं इसको हम लोग, क्या बोलते हैं, टर्शरी अमाइंस आएगा, ठीक है। अब इसके कॉमन नेमिंग के लिए हम क्या करने वाले हैं, इसके अभी कॉमन नेम के लिए, कॉमन नेम, तो कॉमन नेम अभी यहाँ पे ये भी सिंपल हो सकता है, मिक्स हो सकता है। तो पहले मैं लिखता हूँ इसका सिंपल, सिंपल अमाइन, तीनों अगर सेम होंगे तो सिंपल अमाइन, तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, ट्राई अल्किल अमाइन, तीनों सेम है तो ट्राई अल्किल अमाइन, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी आपको समझ में आ गया कि मैं रूल्स कैसे ले रहा हूँ मैं। अब अगर ये मिक्स्ड, मतलब मिक्स्ड में क्या होता है, दो सेम एक डिफरेंट या तीनों डिफरेंट, दो पॉसिबिलिटी, दो सेम एक डिफरेंट या फिर तीनों डिफरेंट। तो यहाँ पर अब आया आपका मिक्स्ड, मिक्स्ड अमाइन, तो मिक्स्ड अमाइन में आपको याद रखना है यहाँ पर। अब देखो अल, तीनों अगर डिफरेंट होंगे तो अल्किल, अल्किल, अल्किल अमाइन, तीनों के तीनों डिफरेंट, और तीनों अल्किल ग्रुप आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। या फिर आप यहाँ पे क्या करेंगे, अल्किल दो सेम होंगे तो डायल्किल, डायल्किल अमाइन, करेक्ट है। अब ये डाई सामने वो डिपेंड करता है अल्फा ऑर्डर में कौन सा अल्किल आता है, मतलब समझ आ रहा है कि नहीं आपको, ये अल्किल डायल्किल अल्किल अमाइन भी हो सकता है, अल्किल डायल्किल अमाइन तो अल, डायल्किल अल्किल अमाइन भी हो सकता है। अब IUPAC नेम आप ध्यान देंगे यहाँ पर, IUPAC name, IUPAC name के लिए क्या करना है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यूज करेंगे N comma N di alkyl, dialkyl alkanamine, अल अल्केनामाइन ऐसा हुआ। अगर आपके तीनों सेम होंगे या फिर दो सेम और एक डिफरेंट होगा तब यूज करेंगे। और दूसरा रूल हम ऐसे ले सकते हैं, अगर समझो दो डिफरेंट एक सेम है या तीनों डिफरेंट जो भी हो, तीनों डिफरेंट है जो जैसा भी हो, तो उसलिए हम यूज करेंगे N alkyl एन अल्किल अल्केनामाइन। अब एग्जाम्पल समझ आएगा, अगर तीनों डिफरेंट हो गए तो ऐसा एन अल्किल, और इनको भी अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करना है, इनको भी हमको क्या करना है, अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करना है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर। यहाँ भी हमको अल्फाबेटिक ऑर्डर में अरेंज करना है, ये भी करना, क्या करना है हमको, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही करने हैं, ध्यान रखना है। एल लिख देता हूँ मैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, ये हो गए रूल्स पूरे हो गए। अब आपको समझ में कुछ प्रॉब्लम है, ये सारा इसी में है। अब हम थोड़े एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करके देख लेते हैं, ठीक है, ठीक है ना, कोई कंफ्यूजन तो नहीं। देखते हैं अभी कुछ एग्जाम्पल्स अब इसके। अब देखिए इसका एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। मैं लिखा है C H three N C H three, यहाँ पे लिखा मैंने सी एच थ्री, तीनों के तीनों सेम है। तो सिंपल अमाइन, सिंपल अमाइन का क्या है, ट्राइअल्काइल अमाइन, तो इधर आएगा आपका ट्राई मिथिल अमाइन, कोई कंफ्यूजन नहीं है, ट्राई मिथिल अमाइन, ठीक है। अब इसमें से तीनों सेम है तो किसी एक को तो लेना पड़ेगा आपको अल्केन अमाइन आईपीसी में। तो यहाँ पे देखो एन एन, देखो नाइट्रोजन दो methyl, N N dimethyl methane amine ऐसा होगा, N comma N dimethyl dimethyl methanamine, methanamine ऐसा होने वाला है। आ रहा है समझ, ये कॉमन अब आ गया होगा समझ में आपको, है ना। अब इसके एग्जाम्पल कम भी लिए तो समझ चलेंगे ना। अब एक मिक्स का बताया तो आपको मैं कैसे करना है। सी एच थ्री एन, यहाँ पे लिया मैंने सी टू एच फाइव और यहाँ पे लेता हूँ मैं सी टू एच फाइव। तो अभी देखो दो सेम एक डिफरेंट, तो अब इसको डाइथिल और मिथिल, तो ई पहले आएगा बाद में एम आएगा, तो मतलब आज यहाँ लिखेंगे हम लोग क्या, डाई इथिल, क्योंकि ई इथिल का लेटर ई पहले आ रहा है ना, फिर मिथिल, एक ही मिथिल है, मिथिल अमाइन, सिंगल वर्ड है। और आईपीसी में अब ये दो वर्ड है, मिथिल इथिल ये स्मॉलर है, तो इन दोनों किसी एक को लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी देखो अब इनमें ये एन इथिल एन मिथिल, अब इनको अल्फाबेट ऑर्डर में ई पहले आएगा एम, इसको भी अल्फाबेट ऑर्डर में करना पड़ेगा, एन इथिल एन मिथिल, ठीक है ना। देखो एन इथिल, ई लेटर पहले आया, एन इथिल, फिर आएगा एन मिथिल, क्या होगा इथेनामाइन, इथेनामाइन, ऐसा आपको करना हो गया। और एक लेता हूँ एग्जाम्पल में, थर्ड एग्जाम्पल देख लीजिए। अब मैंने यहाँ पे लिया सी एच थ्री, तीनों के तीनों डिफरेंट है, एन, फिर लिया मैंने C H two, C H two, C H three, और यहाँ पे लिया मैंने सी, सी टू एच फाइव लेता हूँ यहाँ पर, सी टू H five. अब कॉमन नेम तीनों डिफरेंट है, एक मिथिल है, एक इथिल है, एक एन प्रोपिल। अल्फाबेट ऑर्डर में अरेंज करो, अल्किल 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 अमाइन, तो क्या हो जाएगा, पहले आएगा ई लेट, नीचे लिखता हूँ, जगह नहीं है उसके लिए इसका आंसर नीचे लिखता हूँ, इथिल ई पहले आएगा, फिर मिथिल, फिर आएगा एन प्रोपिल, एन प्रोपिल अमाइन, हो गया है ना कॉमन नेम। अब IUPAC name, लार्जर ग्रुप लेना है आपको, अल्केन अमाइन, वही रूल है, इसकी नंबरिंग कर लेना पड़ेगा, तीन कार्बन होने का नंबरिंग कर रहे हैं, एक या दो में नहीं करते। अब देखो यहाँ भी अब डिफरेंट है, इथिल एक मिथिल, तो इसको अल्फाबेटिक ऑर्डर, तो पहले ई आएगा, तो N ethyl, N ethyl, N methyl propane, propane one amine नाम आएगा इसका, ये होगा इसका IUPAC नेम। देख लीजिए आगे क्लियर है, अब कुछ उतना प्रॉब्लम नहीं है, इस, इसकी प्रैक्टिस करके आप आगे दूसरे एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये वीडियो स्टॉप करता हूँ। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को बताइए, जो नए हैं वो सब्सक्राइब कीजिए, जो हमारे पुराने बहुत ही मतलब महत्वपूर्ण विद्यार्थी वो अपने दोस्तों को बताकर सब्सक्राइब करने के लिए उनको प्रेरित करेंगे, बताएंगे उनको कि देखिए बेसिक से स्टार्ट है, अभी आपका ये दूसरा है, ठीक है ना, बेसिक, बेसिक चल रहा है ना, बेसिक पूरा क्लियर कर लीजिए, फिर आपको देखो फटाफट रिएक्शन आएंगे आपको, कोई ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, सब फटाफट कराता हूँ मैं, बनेगा। अभी बोले डेट तो वही रहने वाली है, ऐसा कुछ बोल रहे हैं उनकी, वही कोई डेट में चेंजेस नहीं होगा, एग्जाम डेट वही रहने वाला है, ऐसा बोल रहे हैं, ठीक है। चलिए आप जाने दीजिए, आप, आप कीजिए आपकी तैयारी, एग्जाम जब होगा होगा, हम अपने काम चलेंगे। तो हम तो टारगेट लेके जाएंगे कि पूरा जून अपने वहाँ से ख़त्म, हम जून में सब कुछ निपटा देंगे, ठीक है। चलिए इतना पढ़ के रख लीजिए, बाकी देखेंगे अभी नेक्स्ट वीडियो में।